देखिए, Shahrukh Khan को मार्केटिंग का किंग कहा जाता है। वो अपनी कही बात को भी करते हैं। एक सख्त पर्सनालिटी है Shahrukh और इसका एक किस्सा भी है। दरअसल एक बार Shahrukh Khan की मम्मी की हालत खराब हो गई थी, वो सीरियस थी, लेकिन Shahrukh Khan ने उस वक्त में भी अपनी ड्यूटी को, कमिटमेंट को पूरा किया था और वो ड्यूटी थी उनकी फिल्म की शूटिंग। डायरेक्टर को उन्होंने जो डेट अलॉट किए थे, उन्होंने अपनी जुबान रखी और फिल्म की शूटिंग की थी। लेकिन कैसे और क्या है ये पूरा किस्सा, आइए जानते हैं। दरअसल Shahrukh Khan की फिल्म माया मेम साहब 30 साल पहले रिलीज हुई थी। ऐसे में फिल्म मेकर केतन मेहता ने खुलासा किया था कि Shahrukh ने पहली फिल्म जिसके लिए शूटिंग की थी वो थी माया मेम साहब। डायरेक्टर ने बताया था कि Shahrukh की मां उस समय सीरियस हालत में थी, लेकिन जब बात काम की कमिटमेंट की आती थी तो वो बहुत प्रोफेशनल थे और किस तरह वो शिमला में शूटिंग के लिए आए थे। केतन ने हाल ही में एक इंटरव्यू दिया। उन्होंने कहा कि Shahrukh Khan को सलाम है। उस समय उनकी मां गंभीर स्थिति में थी। पूरी यूनिट शिमला पहुंची हुई थी। शूटिंग में देरी न करते हुए वो नीचे उतरे। मैं उनकी पॉजिटिव एनर्जी के लिए आभारी हूं। Shahrukh Khan की मां का निधन उन्नीस सौ इक्यानवे में दिल्ली में हो गया था। केतन ने याद करते हुए कहा कि Shahrukh सिफारिश अजीज मिर्जा और सईद मिर्जा ने की थी, क्योंकि उन्होंने टेलीविजन शो सर्कस में उनके साथ काम किया था। हम एक नए चेहरे की तलाश में थे। वो आए और मुझे एहसास हुआ कि उनकी ऊर्जा बेहद पॉजिटिव थी। ये तुरंत पसंद आया और हमने उन्हें कास्ट करने का फैसला किया। बर्फीला तूफान पहला सीन था जिसे हमने शूट किया था। Shahrukh के साथ काम करने के अपने समय को याद करते हुए केतन ने कहा था कि Shahrukh एनर्जी से भरे हुए थे और खुद को साबित करना चाहते थे। जब ये पहली फिल्म है तो कोई भी एक्टर अपना बेस्ट देगा। वो एनर्जी से भरपूर थे और खुद को साबित करना चाहते थे। पूरी शूटिंग के दौरान उनमें पॉजिटिव एनर्जी थी। यही वजह है कि अपने काम के प्रति इतने डेडिकेशन जो उन्होंने रखा वो आज उनको सुपरस्टार बना बैठा है और वो दुनिया में उनकी फिल्मों को खूब पसंद किया जाता है। लोग उन्हें खूब प्यार करते हैं।
Bollywood की latest news, gossip, film reviews, song reviews के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Crazy 4 Bollywood को। And yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चैनल पे आई कोई भी नई इंफॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएं।